हेलो एवरीवन, आज के इस video में हम लोग देखेंगे कि smart grid है क्या। तो सबसे पहले बात, इलेक्ट्रिसिटी को हम ग्रांटेड नहीं ले सकते हैं, क्योंकि दिन ब दिन जो हमारे पास नेचुरल रिसोर्सेज हैं वो ख़त्म हो रहे हैं और इनका अगर हम प्रॉपर वे में यूज़ ना करें तो एक दिन ऐसा होगा कि ये रिसोर्सेज हमारे पास ख़त्म हो जाएंगे और हमारे पास कुछ भी एनर्जी नहीं होगा चेंज करने के लिए। तो हमें ये जो भी हमारे पास रिसोर्सेज अवेलेबल हैं इसको हमें स्मार्ट तरीके से यूज़ करना होगा, तभी हम इस चीज़ का सही तरीके से बेनिफिट ले सकते हैं। तो अब हम लोग जनरेशन करने के लिए, इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन करने के लिए बहुत पहले से ही कोल, फॉसिल फ्यूल या जो गैस है उसकी मदद से हम जनरेशन करते थे। जनरेशन करने के लिए हम लोगों को इन रिसोर्सेज की यूज़ होती थी जिसे हम बर्न करते थे और हमारा ये एटमॉस्फेयर को भी पॉल्यूट करता था और रिसोर्सेज के जो हमारे स्टॉक हैं वो भी खत्म होते हैं। इसके बाद क्या था कि जो हम जनरेशन कर रहे हैं उसे सब, उसे हम पावर इलेक्ट्रिक ग्रिड के थ्रू जनरेटिंग स्टेशन से कंज्यूमर तक पहुंचाते हैं थ्रू ट्रांसमिशन लाइन और सब स्टेशन की मदद। तो कंज्यूमर्स यहाँ हमारे तीन तरीके के होंगे, कॉमर्शियल, इंडस्ट्रियल और डोमेस्टिक कस्टमर। लेकिन इसके जो हमारे पावर ग्रिड हैं उनके यूज़ करने से या हमारे लोड बढ़ने से पावर ग्रिड में कहीं ना कहीं कुछ प्रॉब्लम आता है, जैसे उसे हमेशा अपग्रेडेशन की ज़रूरत पड़ती है। अपग्रेडेशन की ज़रूरत पड़ती है कहने का मतलब या तो हमें नया इंस्टॉल करना है या उसे मेंटेनेंस पे लेके जाना है। तो दो एग्जांपल है, जैसे मान लीजिए हमारा ट्रांसमिशन हम कर रहे हैं तो हमारे पावर स्टेशन में या पावर ग्रिड पावर स्टेशन में उतना हम जनरेट नहीं कर पा रहे हैं लोड, उतना इलेक्ट्रिसिटी जितना हमारा लोड डिमांड है, तो ये कंडीशन क्या आपका बनेगा, ब्लैकआउट बनेगा। अगर ट्रांसमिशन लाइन या सब स्टेशन में कोई फॉल्ट आता है तो भी ये कंडीशन क्या का बनेगा, ब्लैकआउट का बनेगा। अभी का जो हमारा एग्जिस्टिंग ग्रिड है वो क्या है, सिंगल सोर्स है, मतलब हम जनरेट एक जगह से कर रहे हैं और वहां से डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं पावर को कंज्यूमर तक। तो ये एक तरह से सिंगल लाइन चैनल है और हम हमारे पास डिटेल्ड इंफॉर्मेशन कभी नहीं मिल पाता है हर कस्टमर के लोड का, इंडिविजुअल के लोड का। तो ये हमारे जनरेशन में बहुत बड़ा प्रॉब्लम क्रिएट करता है। तो जब हमारे पास लोड के कोई भी डिटेल इंफॉर्मेशन नहीं है तो हमारे पास इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन को मैनेज करना बहुत ही डिफिकल्ट टास्क हो जाता है। तो पास्ट में हम लोग क्या करते थे कि जब हमारा लोड बढ़ता है हम सिंपली एक क्या करते थे, पावर स्टेशन को, जनरेटिंग स्टेशन को इंस्टॉल कर देते थे, नया पावर स्टेशन को कनेक्ट कर देते थे। तो इससे क्या था कि ये प्रॉब्लम तो सॉल्व हो जाता था, लेकिन ये क्या प्रॉपर सही वे है सॉल्व करने का तो नहीं। क्यों? क्योंकि पावर स्टेशन इंस्टॉल कर रहे हैं तो हमारा जो भी रिसोर्सेज है वो चाहे कोल हो, ऑयल हो, तो ये हमारा कंज्यूम हो रहा है और ये साथ ही साथ पर्यावरण को भी हार्म पहुंचा रहा है।
जो पर्यावरण को भी हार्म पहुँचा रहा है। इसके बाद क्या किया गया कि जो हमारे पास रिसोर्सेज अवेलेबल हैं, जैसे कि एग्जिस्टिंग ग्रिड, उसमें हम लोगों ने सॉफ्टवेयर और सेंसर का यूज़ किया, जिसको लगाने से हमारा जो सेंसर है वो कंज्यूमर की तरफ का हर एक इंफॉर्मेशन छोटा से छोटा सेंसर जनरेटिंग स्टेशन या लोड सेंटर तक पहुँचाने लगा। इससे क्या फ़ायदा होना हुआ कि हमें जो भी इंफॉर्मेशन है, कब क्या लोड बढ़ रहा है, क्या लोड घट रहा है, ये सारा इंफॉर्मेशन कंज्यूमर के तरफ से मिलने लगा सेंसर की मदद से। तो ये क्या होता था कि हमारे काम करने के तरीके में बहुत आसानी हुई, किसी भी तरीके का चेंज होने से हम लोग पहले ही उसके लिए तैयार रहने लगे। मान लेते हैं कि जैसे ट्रांसमिशन लाइन पे एक पेड़ गिर गया, बड़ा पेड़, पेड़ गिर गया तो तार को जो हमारा कंडक्टर है उसे तोड़ दिया। तोड़ने के बाद हमारा ट्रेडिशनल वे क्या था कि एक लाइनमैन होगा, वो सप्लाई काटेगा, हम साइड पे जाएँगे, पेड़ को हटाएँगे, वायर कनेक्ट करेंगे और फिर चार्ज करेंगे सप्लाई को। तो ये जो हमारा तरीका है इसमें सर्विस जो रिज्यूम होगा ये बहुत समय टाइम टेकिंग प्रोसेस है। लेकिन सॉफ्टवेयर और इस सेंसर की मदद से क्या हुआ कि हमारा सेंसर और ये है तुरंत सेंस करेगा कि कहाँ पे फॉल्ट है और फॉल्टी पार्ट को तुरंत वो फॉल्ट हेल्दी पार्ट से अलग करेगा और बाकी जगह सर्विस को रिज्यूम कर देगा थ्रू दूसरे प्रॉपर चैनल या दूसरे चैनल से, जो भी हमारा चैनल हो, इंटरकनेक्टेड चैनल जो कि नियरेस्ट होगा, वहाँ से वो सर्विस को रिज्यूम कर देगा। जो हमारा लोड और लोड और टाइम का जो ग्राफ है वो हमेशा वेरी करता है दिन पे, दिन में कभी वो कांस्टेंट नहीं रहता है लोड। तो लोड हमेशा कभी पीक पे जाता है, उसके बाद वो रात मैक्सिमम डे के टाइम में वो ज़्यादा लोड रहता है, रात के टाइम पे हम देखते हैं कम है। तो अगर कंज्यूमर को ये बेनिफिट मिले कि वो कंज्यूमर अपने घर पे ये बैठ के मोबाइल में या फिर अपने मीटर में देख सके कि कब हमारा एनर्जी का चार्ज ज़्यादा है, कब एनर्जी का चार्ज कम है। जैसे जनरली हम जानते हैं पीक आवर दिन में होता है, पीक आवर में लोड हमारा जो लोड है वो ज़्यादा रहता है और रात को लोड कम हो जाता है। तो लोड ज़्यादा होने होगा तो हमें क्या है कि ओल्डर प्लांट को चलाना होगा जो कम इफिशियंसी का प्लांट है और हम उस लोड को मीट करेंगे। तो इसके चलते जो हमारा पीक डिमांड का चार्ज होता है पर यूनिट चार्ज वो हमेशा ज़्यादा होगा। और कंज्यूमर अगर ये चीज़ अपने मोबाइल पे या मीटर के थ्रू पता कर सके कि दिन में कब क्या चार्ज है और जिस समय हमारा चार्ज कम है कंज्यूमर यूज़ करे इलेक्ट्रिसिटी उस समय, तो उसके लिए भी ये बेनिफिशियल होगा कि उसको चार्ज कम लगेंगे और लोड सेंटर में भी क्या होगा कि जो हमारा पीक डिमांड है वो वैल्यू कम होगा और लोड जो हमारा लोड सेंटर है वो हमारे डिमांड को हमेशा फुलफिल कर पाएगा। एक एग्जांपल लेते हैं, जैसे कि हमें अगर वॉशिंग मशीन में कपड़े सुखाना है तो कपड़ा सुखाने का हम चेक कर लेंगे कि रात को 12 बजे 2 बजे हमारा चार्ज बहुत कम है, तो हम अपने अप्लाइ जो एडवांस जो इन अप्लाइंसेज हैं इंटेलिजेंट अप्लाइंस, हम उनसे क्या करेंगे, time pre pre defined set कर देंगे टाइम कि 2 बजे रात को स्टार्ट करना है और उसको ड्रायर कर 10 मिनट चलने के बाद बंद हो जाना है। तो वो जो हमारा अप्लायंस जो हमारा मशीन है या वॉशिंग मशीन है वो क्या करेगा, इस जो हमारा प्री डिफाइंड टाइम है उस पर रिस्पॉन्स करेगा, ऑन होगा और हमारा काम करने के बाद वो बंद हो जाएगा। तो इससे क्या है कि हम पहले प्री डिफाइंड सेट रखेंगे कि इस टाइम पे हमको इतना लोड है, तो लोड सेंटर को भी ये पता है कि इस समय हमको सर्टेन अमाउंट ऑफ लोड बढ़ना है या घटना है, तो इससे हमें जो भी चेंज आ रहा है उसे मैनेज करने में बहुत मदद मिलेगी। का चीज़ अगर और इस तरीके का चीज़ अगर हम यूज़ करते हैं तो हमें पर्यावरण को भी हम बचा सकते हैं और हमारे एनर्जी सेविंग भी हो सकता है। दूसरा क्या है कि अब हमें स्मार्ट इसमें हमें रिन्यूएबल सोर्सेज की तरफ जाना होगा। रिन्यूएबल सोर्सेज क्या है, तो हमारा विंड एनर्जी और सोलर एनर्जी को हम अपने एग्जिस्टिंग ग्रिड से कनेक्ट करेंगे। तो जो हमारा अभी कॉन्सेंट्रेटेड जनरेशन था वो अब क्या हो, अगर हम विंड एनर्जी और सोलर एनर्जी यूज़ करें तो वो डिस्ट्रीब्यूटेड हो जाएगा। तो डिस्ट्रीब्यूटेड होने से एनर्जी का क्या फ़ायदा होगा कि अगर एक सिस्टम में एक तरह का एक एरिया का कोई फॉल्ट आता है तो हम क्या करेंगे, उस फॉल्टी पार्ट को अलग करेंगे और उसे मेंटेनेंस में देंगे, लेकिन बाकी एरिया में हम रिज्यूम कर सकते हैं सप्लाई। या तो अगर मान लीजिए कोई एक पावर स्टेशन में फॉल्ट आता है तो हम रिज्यूम दूसरे तरीके से सप्लाई दूसरे सोर्सेज से रिज्यूम कर सकते हैं अपने सप्लाई को। तो इससे क्या होगा, रिलायबिलिटी भी बढ़ेगा और हमारे एटमोस्फेयर को भी फायदा होगा। फिर हमारा जो फॉसिल फ्यूल है उसकी भी बचत होगी नेक्स्ट जनरेशन के लिए। कंज्यूमर अपने बिल को भी सही ढंग से देख के कम पैसे में भी काम, बिल को भी बचा पाएंगे, एनर्जी सेव भी होगा और ये सब फायदा हमारे smart grid को यूज करने से होता है। तो smart grid हमारा हेल्दी इन्वायरमेंट को भी रखता है और इकोनॉमी को भी बूस्ट अप करता है हमारे पैसे बचा के पर यूनिट कॉस्ट में। तो उम्मीद करता हूँ कि smart grid के इस video से आपको smart grid समझने में मदद मिली।